Welcome friends, मैं मोनिका फिर से स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पे। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए तीन मिठाइयाँ जो बनी हैं सिर्फ एक ही चीज़ से। तो सबसे वो जो चीज़ है वो तो मैंने आपको सबसे पहले दिखाई दी, वो जो ही है रबड़ी। मेरे पास आया था गांव से बहुत सारा खोया, तो मैंने उसकी रबड़ी बनाई। तो लीजिए, रबड़ी के लिए तैयार कर लिया है मैंने दूध। दूध में दो उफान आएगा, उसके बाद में हम इसमें डाल देंगे खोया। रबड़ी बनाने के बहुत सारे तरीके हैं। आप कंडेंस मिल्क से रबड़ी बना सकते हैं, ब्रेड या मिल्क पाउडर से बना सकते हैं। तो मैंने इसमें खोया और मिल्क पाउडर डाला था इसको थोड़ा सा गाढ़ा करने के लिए। खोया ये प्योर है, बिल्कुल भैंस के दूध का है और ये मतलब गांव से आया है तो इसमें मतलब इतना ज़्यादा अच्छा था, टेस्टी। और लीजिए, मैंने करने उसको मिल्क पाउडर को भी घोल के डाल दिया है अपने रबड़ी में। और थोड़ा सा गाढ़ी होने के बाद ये हो गई बिल्कुल तैयार रबड़ी। और मैंने इसमें बिल्कुल भी चीनी अभी तक नहीं डाली है और ना ही मैं इसमें अभी डालूँगी, क्योंकि हमें तीन अलग अलग मिठाइयाँ बनानी हैं इसलिए। तो पहली मिठाई के लिए मैंने लिए हैं दो आम और इसको निकाली है इसकी मैंने गुठली, और गुठली में जो गुदा था वो भी हम इसके अंदर ही डाल देंगे इस तरीके से। अब दोनों आमों को मैंने काट ली ऊपर से इसकी टोपी, और दोनों की गुठलियाँ निकालने के बाद मैं इसके लिए जो रबड़ी तैयार करूँगी वो होगी एक तरह से कुल्फ़ी की तरह। तो इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा गोले का पाउडर। आपके पास गोले का पाउडर ना हो तो घिसा नारियल घिस लीजिए, सूखा नारियल। और ये डाल दिया है मैंने थोड़ा सा कंडेंस मिल्क, और ये डाला है गोले का पाउडर और थोड़ी सी मेवा। तो ये लगेगी बिल्कुल कुल्फ़ी की तरह। और अब ये जो मैंने तैयार करी है ना कुल्फ़ी जैसा मटेरियल, इसको हम भर लेंगे आम के अंदर। और इससे ये इसको भरने के बाद इसमें कैप लगा के इसको रख देंगे फ्रीज़र में। फ्रीज़र में रखने के बाद जब ये जम जाएगी तब हम इसको निकालेंगे और ये हमें हमारी बन जाएगी मैंगो कुल्फ़ी। तो लीजिए, ये दोनों कप मेरे तैयार हैं और अब मैं इसको रख देती हूँ फ्रीज़र में। और अब करते हैं दूसरी मिठाई की तैयारी। दूसरी मिठाई के लिए डाल दिया है मैंने पैन में घी। ये देसी घी डाला है मैंने और इसमें डाल दिए हैं थोड़े से जवे या वर्मिसाइल जो आपको मिलती है मार्केट में वो। और इसको भूनने के बाद इसमें डाला है थोड़ा सा पानी। पानी डालने के बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा कंडेंस मिल्क। कंडेंस मिल्क मीठा होता है, इसलिए मैं इस वाली रबड़ी में भी ज़्यादा चीनी नहीं डालूँगी, क्योंकि रबड़ी मेरे को ऐसे ही रखनी है। वैसे भी अगर आपको पसंद हो इसमें तो इस वाली रबड़ी में आप थोड़ा सा मीठा डाल सकते हैं।
तो वो जो मेरा वर्मिसेल तैयार किया था, हम इसको रख देंगे इसमें जमने के लिए। आप चाहें तो किसी कटोरी में भी जमने के लिए रख सकते हैं। बस जमने से पहले उसमें थोड़ा सा पाउडर लगा लीजिए ताकि आपको निकालने में आसानी हो। तो लीजिए, इसमें भी रख दिया और एक मैंने कटोरी में भी रख दिया। ये हो गई मेरी टोकरी तैयार रबड़ी की और रबड़ी तो पहले से ही तैयार थी और इसमें डाल दिया ऊपर से थोड़े से मेवा। तो दूसरी मिठाई भी तैयार हो गई ठंडी होने के लिए। अब तीसरी मिठाई के लिए मैंने लिया है ब्रेड और इसको मैं काट लेती हूँ आधा आधा। आप चाहें तो इसकी किनारी काट सकते हैं, वरना वैसे भी इसको तल सकते हैं। तो कढ़ाई में तेल गरम करके इसको हम तल लेंगे अच्छे से। ये तीनों ही मिठाइयाँ देखिए एक ही चीज़ से तैयार हुई हैं। और लीजिए ये तीनों सारी ब्रेड मैंने जो से काटी थी ना वो तल ली है। और इसको मैंने कुछ चाशनी में नहीं भिगोया, ब्रेड को कुछ भी नहीं किया है। अब मैं रबड़ी में डाल रही हूँ पिसी हुई चीनी, आप चाहें तो बूरा डाल लीजिए, क्योंकि हम इस वाले में हमने कुछ भी चाशनी या कुछ मीठा नहीं यूज़ किया है तो इसको हम रबड़ी को मीठा कर लेंगे। तो अब बस इस वाले में शाही टुकड़े में तो हमें सिर्फ ऊपर से डालनी है ये जो हमने रबड़ी तैयार करी है वो, और थोड़ा सा पिस्ता। और लीजिए शाही टुकड़ा भी तैयार हो गया और तीनों मिठाइयाँ हमारी हो गई तैयार। और देखिए या खोए से या तो आप गर्म मिठाइयाँ बना सकते हैं और गर्मियों में ऐसे ठंडी मिठाइयाँ, और मैंने तो तीनों की तीनों ठंडी ही बनाई थी, डेजर्ट बनाया था तीनों का तीनों। ये देखिए फ्रिज में रख दिया था और अब ये बिल्कुल हो गया है शाही टुकड़ा रेडी। तो चलिए आम को निकाल लेते हैं फ्रीज़र में से, क्योंकि वो बिल्कुल जम चुका होगा। अब उसको धोने के बाद मैं रही हूँ इसको छील। ये आलू छीलने वाले छिल्लू से छील लीजिए या चाकू से छील लीजिए, बहुत ही आराम से छिल जाता है ये। और इसको छीलने के बाद हम इसके पीस काट लेंगे। तो लीजिए तैयार हो जाएगी हमारी मैंगो कुल्फ़ी। लीजिए ये हो गई तैयार हमारी मैंगो कुल्फ़ी। तो देखिए तीनों ही मिठाइयाँ हमारी एक ही चीज़ से हो गई ना रेडी। तो बताइएगा ज़रूर आप मेरे को कमेंट करके कि आपको इन तीनों में से कौन सी मिठाई सबसे अच्छी लगी। और प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you. Radhe Radhe.